है दोस्तों वेलकम टू स्टड़ी आई एस और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिसक्रस करने वाला हूं क्या खेर क्यूं यहां पे चाइनीज कंपनी ने डिमांड करी है 443 करोड रुपए की ओके आपके सकते हैं हमारी जो आपके सकते हैं इंडियन रेलवे हैं इस के साथ एक कॉंटरेक्ट हुआ दोस्तों उसी के तहत यहां पर आप कैसकते हैं चाइनिज कंपनी डिमांड कर रही है इतने करोड रुपए का बारत की रेलवे से अभी कहसकते हैं आप लोग चाइना ने इंडिया को ले गया है आप के सकते हैं इंडिया को ले गया है Turkish कें ओवरा मेगा रूपीज 471 करोड इंडियन रेलवेस कॉंटेक्ट पर लेके जो कि आप कह सकते हैं अभी जब स्टैंड आफ वहा था हमारा बॉर्डर पे 2020 के अंदर उसके बाद टर्मिनेट कर दिया था इसको इस वीडियो के अंदर चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं और डिसकस करते हैं क्या खिर क्यों यहाँ पर चाइनिज कंपनी डिमांड कर रही है इतने सारे रुपए अब देखिए कुछ भी स्टार्ट करूँ से पहरे बता दूँ आप लोग को कि अनकेडमी के परफॉर्मेंस पर इसले दो सालों से हमें बहतरीन देखने को मिलती है जो टॉपर्स है दोस्तों यह हमें अनकेडमी से बिलॉंग होते हैं दिखाई देते हैं 31 अगस्त तक आप लोग लिए extension कर दिया गया है notes वगयरा का तो आप लोग अवेल कर सकते हैं offer को और आज के दिन सुबह 11 बजे आपको देखने को मिलेगा आपका UPSC CSC का GS combat जहां पर आप लोग जाके खुद को enroll कर सकते हैं और दोस्तों आज के दिन ही आप लोग लोग फ् पाइदा होगा आपके course purchase करते वक्त तो देगी दोस्तों बता दूं कि जिस तरीके से अभी इंडिया और चाइना धिरी धिरे अपनी जो political ties हैं इनको ठीक कर रहे थे लेकिन दोस्तों उस ताइम पर दिक्कत आगी जब आपका border stand-off हुआ लद्दाक के अंदर और उस time पर ही समर में ही 2020 में इस पूरी deal को cancel कर दिया, terminate कर दिया, मतलब कि ऐसी कोई भी हम संबंध नहीं रखना चाते थे चाइना से इसले हमने उन्ची जो को cancel कर दिया जून में दोस्तों उसी साल इंडिया ने cancel कर रहा था contract पूरे तरीके से to the CR, SE Research and Design Institute Group जो के company है controlled by Chinese government और यह दोस्तों यहाँ पर install करती है signal और telecom system को आप कर सकते हैं 417 km के stretch में जो की आपका कानपूर से लेके आप कर सकते हैं दीन दयाल उपाध्या जंक्षन तक था तो आप कर सकते हैं पूरा जो उस टाइम का जो भी signal और telecommunication होने वाला था दोस्तों उसकी जो पूरी fitting वगएर थी यह आपकी Chinese company लगाने वाली थी लेकिन फिर deal को cancel कर दिया गया इसके बाद दोस्तों बता दूं कि चाइना ने हमें मतलब इंडिया को international arbitration के अंदर लेके आता है वो जो कि आपके सकते हैं इंटरनेशन Chamber of Commerce है सिंगापूर में वहाँ पे और claim करता है कुछ चीजों को जैसे की dedicated freight corridor cooperation of इंडिया को लेके कि उन्होंने जो पैसा था portion था उनक इंटरनेशनली यहां पर कर सकते हैं केस कर दिया आप इंडिया पर अब आखिर क्या dispute है और क्या claims लगाया गया है देगे CRSC जो है वो first file करता है claim of 279 करोड का damages पर और इसके बाद यहां पर रिवाइज करता है अपने पैसो को 443 करोड तक साथी दोस्तों मैं बता दूँ आप लोग को कि इसके बाद आपके सकते हैं जो बैंक है उसकी guarantee को भी return करा गया विच डिएफए CCIL ने यहां पर forfeited करा और bank guarantee दोस्तों एक ऐसा deposit होता है जो कि contractor को डालना पड़ता है आपको सकते हैं pre condition जिससे कि वो secure कर सके अपने contract को मतलब इस तरीके साथ मालेजे कि आपने किसी के साथ contact करता है तो आपने जो पैसा उनसे लिया वो डाल दिया bank में एक as a guarantee कि पूरा जो contract है उसे complete होने पर आपको पैसा मिल जाएगा तो यह चीज़ हमें पता लगती है पर दोस्तों claim लगाया यह गया है कि इसके अंदर जो interest लगा करोड का जिसे यहां पर revise कर दिया गया था मतलब पहले लगाया था 71 करोड ने भारत ने लगाया था उनकी पैसा और फिर उसके बाद अब उसको बढ़ा के 234 करोड कर दिया है basically दोस्तों मैं बता दूं कि जो DF CCIL का जो claim है वो यह है कि जो recovery हुई है अपने mobilization को advance करने में retention money पे और जो balance आयाता है termination को लेकर उसको लेके बात करी गई है अपार्ट फर्म दोस्तों जो regulations लाए गया है वो four featured हमें देखने मलता है bank की guarantee पर अगर चैनी साइड यह बात करें तो इन्होंने यहां पर terminate होता है contract तो बताया उसको illegal in आपके चिकते हैं as much as DF CCIL ने compile नहीं कर अपना procedure कि वो कुछ ऐसी चीजे मतला है ऐसे circumstances के अंदर contract को cancel कर देगी तो यह चीजे पहले नहीं बताएगे थी और इसके साथ सा दोस्तों एक आपके चाहते है ट्राइबुनाल है under the ICC rules as per the terms of contract has been constituted तो जो ट्राइबुनाल है उससे call किया जाएगा for various submission जहां पर आपके च वाला उसने त्यारी बगएरा कर भी ली लेकिन बात ऐसी आई कि हमने जब terminate कर दिया तो उसका नुकसान हो गया तो उन्हीं चीजों को वो complain कर रहा है अब कितना जाद जरूरी रहा है यह चाइनीज के लिए यह contract है पूरा देखे चाइना के लिए दोस्तों यह काफी ज़ फिर उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पे टो होल दाता है dedicated freight corridor project हो लेके जो के एक पूरी तरीके से western arm है उसको financed किया जाएगा through Japanese financial and technical assistant के साथ तो इंडिया यहाँ पे expand करता है अपने dedicated freight corridors को जिसे की जो यह काम है दोस्तों यह बहुत ज़्यदा advantageous रहता है अगर आगे future में कोई ऐसा काम होता है भारत के अंदर तो भारत चाइना को ही चुनता मतलब कि एक तरीकी से long term planning से जो चाइना है वो भारत को बांध लेता अप दिया गया आखिर officials क्या reason है कि इस जो contact है से आपको सकते हैं end queue करा गया तो इंडियन officials ने बोला कि यहाँ पे आपको सकते हैं कोई भी attribute नहीं दिया decision to terminate the contact to the political tension between two countries पर यह reason बताया है कि जो poor progress है काम की उसकी वज़े से उन्होंने cancel करा है despite जो है दोस्तों काम 2016 में चालू हो गया था और लगवग 20% ही complete हुआ था 2020 तक और यहाँ आपको सकते हैं कोई भी जो missed targets है इसे mention नहीं करा गया था साथ दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि जो post mortality performance उसको भी यहाँ पर glare facts पर रखा गया और Chinese giant ने यह बोला कि वह अनेबल है कि mobilize कर सके हैं अपने adequate resources को आपको सकते हैं किसी भी local tie-up के साथ मतलब कि वहां से तो लोगों cancel हो गया तो उन्होंने यह चाहा कि हम लोग किसी local body के सा करा project की site को तब उन्होंने यहाँ पर off guard पाया engineers को authorized personals को पाया गया कि वह absent है occasions पर भी और यहाँ पर material यूज किया था वह भी खाफिस लगिश्टा तो यह सारे reason बताए हैं उन्होंने कि वह लोग सही तरिकेट से काम निकर रहे थे इसलिए हमने जो cancel कर दिया अपना जो dealing थ दोस्तों अब अगर ऐसा होता है तो क्या होता है Chinese के इसके बाद करने से देखें contract दोस्तों यहाँ पर retender हुआ और Indian consortium ने यहाँ पर जो साइमन्स है उनको दिया यह काम for Rs.494 करोड से और अब तक दोस्तों बता दू मैं 48% काम complete हो चुका है तो यह काफी बढ़िया बात है है कि हमारी जो progress है वो काफी सही चल रही है इसलिए हम लोग अब इसके साथ continue रह रहे हैं यह सारी बात हैं जो कि हमें पूरे इस topic से लेटर पता लगती है I hope कि आपको जिए समझ में भी आई होंगी क्या खिर क्या बात रही कि इस विज़े से जो डील जो ती से terminate करा गया और चैनल को इससे क्या नुकसान है क्या फाइदा रहा अगर अब भी कोई आपका डाउट रह गया दोस्तों तो इसको क्लियर कर लीजेगा comment section में पूछ के मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए have a nice day and take care